हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने graphic designing channel Simplified Tuts पर। मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर Ashish Rastogi और आज काफ़ी दिनों के बाद एक फिर से एक बेहतरीन सी क्लास आपके लिए लेके आया हूं। आज हम बात करने वाले हैं डिज़ाइनिंग में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में, जिसके बिना हम कभी भी एक परफेक्ट और एक, एक अच्छी डिज़ाइन नहीं बना सकते हैं। जी हाँ, आज हम बात करेंगे Align एंड Distribute के बारे में। लेकिन क्लास शुरू करने से पहले जो भी लोग मुझे पहली बार देख रहे हैं, अगर वो CorelDRAW में या डिज़ाइन में इंटरेस्ट रखते हैं तो वह चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं इस पर बहुत सी चीज़ें आपको ला करके सिखाता हूं। और जो लोग मेरे पुराने हैं बट उन्होंने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आ, ऐसा करने से, चैनल को सब्सक्राइब करने से, वीडियो को लाइक करने से और कमेंट करने से, अगर आपको कोई सवाल है तो कमेंट भी किया करिए। थोड़ा सा मुझे मोटिवेशन मिलता है आगे और तेज़ काम करने का। तो अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो यार कंजूसी किस चीज़ की है, सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर दो। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये हम आ चुके हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और आज समझते हैं Align एंड Distribute के बारे में। बट उसको समझने से पहले हमें कुछ चीज़ें ये समझ लेनी चाहिए कि प्रॉब्लम क्या है, कहाँ पे दिक्कत आती है, हम लोग क्या करते हैं और क्या करना चाहिए। देखिए ये प्रॉब्लम अक्सर जो लोग नए होते हैं, जो लोग सीख रहे होते हैं, उनके साथ ज़्यादा आती है। जैसे जैसे आप ट्रेन होते जाएंगे, आप चीज़ों को समझते जाएंगे तो ये प्रॉब्लम भी कम होती चली जाएगी। बट आपको चीज़ों को सीखना पड़ेगा और उन्हें समझना पड़ेगा। देखिए जब भी हम कोई विजिटिंग कार्ड बनाते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पे एक विजिटिंग कार्ड का बॉक्स ले लिया, कुछ मैं इसको भी साइज़ दे देता हूँ एट्टी एट एंड फिफ्टी फाइव, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पे एक विजिटिंग कार्ड का हमने एक साइज़ ले लिया है। आ, अब मान लीजिए मुझे यहाँ पर कोई नाम लिखना है, तो यहाँ हमने कोई नेम लेना है, तो हमने ले लिया कस्टमर नेम और इसको हमने कोई साइज़ दे दिया। मान लीजिए इसको हम थर्टीन दे देते हैं, थर्टीन पॉइंट बोल्ड कर देते हैं। अब इस नाम को मुझे या तो इसके टॉप राइट कॉर्नर में लेके आना है, या फिर लेफ़्ट टॉप कॉर्नर में लेके आना है, या फिर मुझे सेंटर में लेके आना है। और मान लीजिए मैं यहाँ पे कुछ एड्रेस भी ले लेता हूँ, कस्टमर एड्रेस is here. और ये मान लीजिए मुझे एड्रेस यहाँ पे लगाना है या यहाँ पे लगाना है, कहीं भी मुझे इसको प्लेस करना है। अब देखिए जब भी अगर आपको Align एंड Distribute के बारे में प्रॉपर जानकारी नहीं है तो आप क्या करोगे, आप इस टेक्स्ट को उठाओगे और इसको कुछ इस तरीके से यहाँ पे प्लेस करने की कोशिश करोगे, ठीक है। या आप ये नाम लोगे और ये नाम को आप कुछ यहाँ पे कुछ इस तरीके से प्लेस करने की कोशिश करोगे, या फिर इसको आप सेंटर में लाने की कोशिश करोगे कि सेंटर में ही आ जाए, ठीक है। ये चीज़ गलत है।
इसका सही तरीका क्या है कि हमें अलाइनमेंट को इस्तेमाल करना होगा। अलाइनमेंट को इस्तेमाल करके हम बहुत ही जल्दी चीज़ों को एक साथ आ, कम समय में अरेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं। या फिर और कहाँ पे प्रॉब्लम आती है, आ, जब भी आप कोई बिल बुक बनाते होगे या कोई आपने इनवाइस बनाई, तो इनवाइस में होता क्या है कि इस तरह के कॉलम्स बने होते हैं। मैं आपको एक आइडिया के लिए यहाँ पे कॉलम बना के दे रहा हूँ। जैसे कि यहाँ पे मैं कुछ एक कुछ कॉलम्स बना दे रहा हूँ। मान लीजिए मैं यहाँ पे ले लेता हूँ सीरियल नंबर, फॉन्ट साइज़ का छोटा कर देता हूँ, नाइन पॉइंट कर दिया, और अब मुझे इसको सीरियल नंबर को प्लेस करना है सेंटर में। या फिर मैंने यहाँ पे ले लिया प्रोडक्ट, प्रोडक्ट नेम, अब मुझे इसको मुझे यहाँ पे प्लेस करना है। ठीक है, तो ये चीज़ें अगर आपको प्रॉपर अलाइनमेंट की जानकारी नहीं है तो आप क्या करोगे, आप अंदाजे से इसको रख दोगे, यहाँ पर अंदाजे से रखने की कोशिश करोगे, उसमें टाइम भी वेस्ट होगा और चीज़ें भी प्रॉपर नहीं होंगी। तो इसी के ही सॉल्यूशन के लिए हम लोग अलाइनमेंट का यूज़ करते हैं। और कहाँ पे यूज़ करते हैं, मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ या फिर डिलीट नहीं करता हूँ, मैं इसको उठा के यहाँ पे प्लेस कर देता हूँ। कई बार हम लोग एग्जाम्पल के लिए मैं ले लेता हूँ कुछ, जैसे कि हम लोग रजिस्टर्स बनाते हैं, तो रजिस्टर्स में क्या होता है कि हमको यहाँ पे रूल देनी होती है, कुछ इस तरीके से हम यहाँ पे रूल देते हैं। आ, कुछ रूल ऐसे भी दे सकते हैं या फिर हम जो है इसको नाइन्टी डिग्री रोटेट कर लेते हैं और हमें रजिस्टर में रूल देनी होती है। तो रूल देने के लिए हम क्या करते हैं, इस तरह से हमने लिया और फिर उसकी हमने एक यहाँ पे कॉपी किया, फिर हमने उसको इस तरीके से लिया, हमने यहाँ पे कॉपी किया, इस तरीके से लिया, इसको यहाँ पे कॉपी किया। अब उसमें हो क्या रहा है कि इन सब की जो स्पेसिंग है बीच की, ये प्रॉपर नहीं है, सब में इक्वल स्पेसिंग नहीं है, तो इसको हम अरेंज करते हैं डिस्ट्रीब्यूशन के थ्रू। ठीक है, तो आज इन्हीं सब चीज़ों पे हम डिस्कस करेंगे कि ये चीज़ें हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं और अपने डिज़ाइन को कम समय में प्रॉपर अलाइनमेंट में बना सकते हैं। तो चलो देखते हैं। आ, जैसे कि मैंने सबसे पहले यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिया था अपने इस विजिटिंग कार्ड का। ठीक है, तो मैं इसको यहाँ पे बीच में ले आता हूँ और इस पर ही देखता हूँ कि हम क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमको चाहिए होंगे ऑप्शंस अलाइंड के, तो वो हमें कहाँ मिलेंगे, वो हमको मिलेंगे यहाँ पे। आप विंडो में आ जाइए, विंडो में आपको यहाँ पे मिलेंगे डॉकर्स। ठीक है, और डॉकर में आपको यहाँ पे देखिए ऑप्शन मिल जाएगा align एंड डिस्ट्रीब्यूट। आप चाहो तो यहाँ पे भी क्लिक करके इसको ओपन कर सकते हो, या फिर शॉर्टकट की जो यूजुअली मैं इस्तेमाल करता हूँ इसको ऑन और ऑफ करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट एंड ए।
देखिए हम जैसे कंट्रोल शिफ्ट ए दबाएंगे तो यहाँ पे देखिए हमको साइड में एक पैनल मिल गया है Align एंड Distribute का, और यहीं से हम चीज़ों को इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, ये अभी यहाँ पे देखिए कुछ भी सिलेक्टेड नहीं है, इसलिए यहाँ पे सब कुछ ग्रे में आ रहा है। जैसे ही हम ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएंगे। अब हमें अगर किसी भी चीज़ को Align करनी होती है, जिसको Align करनी है हमें पहले उसको सिलेक्ट करना पड़ता है, और जहाँ पर Align करनी है हमको उसको बाद में सिलेक्ट करना पड़ता है। एग्जाम्पल के लिए मुझे इस कस्टमर के नेम को Align करना है, कहाँ करना है? इस बॉक्स के अंदर। ठीक है, तो सबसे पहले हम कस्टमर नेम को चूज़ करेंगे और उसके बाद हम शिफ्ट की की मदद से इस बॉक्स को चूज़ कर लेंगे। अब क्या करेंगे, आ, सबसे पहले देख लेते हैं कि अगर मान लीजिए मुझे यहाँ पे टॉप लेफ्ट कॉर्नर में मुझे इसको अलाइनमेंट चाहिए हो, तो देखिए यहाँ पे कुछ आपको अलाइनमेंट के ऑप्शन मिलते हैं। सबसे पहला है लेफ्ट अलाइनमेंट, दूसरा है सेंटर अलाइनमेंट और तीसरा है राइट अलाइनमेंट। अगर हम यहाँ पे लेफ्ट पे क्लिक करेंगे तो क्या होगा कि जहाँ पर भी मेरा जो भी ऑब्जेक्ट सिलेक्टेड है वो उसके लेफ्ट में Align हो जाएगा। ये देखिए, ठीक है। अगर हम सेंटर करेंगे तो सेंटर में Align हो जाएगा और राइट करेंगे तो वो राइट में Align हो जाएगा। उसके बाद में देखिए यहाँ पे तीन और ऑप्शंस दिख रहे हैं। पहला है टॉप, दूसरा है आपका मिडिल जिसको बोलते हैं सेंटर वर्टिकल, और तीसरा है हमारा बॉटम। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये मेरा टॉप में Align हो जाएगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो मेरा वर्टिकल सेंटर में Align हो जाएगा, और यहाँ पे अगर हम क्लिक करेंगे लास्ट वन पे तो हमारा बॉटम में Align हो जाएगा। अब हमको चाहिए क्या था? हमें चाहिए था यहाँ पे टॉप में लेफ्ट में, तो हम पहले लेफ्ट लेंगे, उसके बाद ये रहा टॉप, हम यहाँ पे टॉप पे क्लिक कर देंगे। तो, तो हुआ क्या कि उसने टॉप लेफ्ट में चीज़ों को Align कर दिया है। अब देखिए हो क्या रहा है कि जो मैंने इसको टॉप किया हुआ है तो वो इस बॉर्डर के ऊपर में आपके अलाइंड हो रहा है। तो अगर हमको इसके यहाँ पे अंदर की तरफ Align करना है तो यहाँ पे हमें देखिए टेक्स्ट में यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है बाउंडिंग बॉक्स के नाम से। आ, हमें इसको ये सिलेक्ट करना पड़ेगा, चूज़ करना पड़ेगा, और उसके बाद अगर हम इसको Align करेंगे टॉप में तो ये देखिए इसके टॉप और लेफ्ट में ये Align हो गया। ऐसे अगर हमको इसको यहाँ पे राइट में Align करना होता तो फिर हम यहाँ पे टॉप चूज़ कर लेते और यहाँ पर हम ये राइट चूज़ कर लेते। अगर हमें सेंटर में करना होता तो फिर हम यहाँ पे मिडिल ले लेते और यहाँ पे भी इसको हम सेंटर कर लेते, मतलब हॉरिजॉन्टल और वर्टिकली हम सेंटर में ले लेते। ठीक है, तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, अपने किसी भी ऑब्जेक्ट को, चाहे वो टेक्स्ट हो या कोई और शेप हो, लाइन हो, इमेज हो, कोई भी हमारा ऑब्जेक्ट हो, उसको हम इस तरीके से प्रॉपर अलाइनमेंट दे सकते हैं। ठीक है, आ, ऐसे ही देखिए अगर मैंने यहाँ पे कस्टमर का एड्रेस लिया था तो वो भी हम इसी सेम पैटर्न पे काम करेंगे। पहले हम एड्रेस चूज़ करेंगे, उसके बाद अपना हम शेप चूज़ करेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे बॉटम में इसको align कर लेंगे। जैसे हमने बॉटम align किया, देखिए आपको यहाँ पे मैं इसको अंडू कर लेता हूँ, मैं इसको जूम कर देता हूँ। ये देखिए, ये हमने पहले align किया था अपने माउस की मदद से, और अब देखिए जब मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ जैसे ही, तो ये देखिए अब ये प्रॉपर align हुआ है उसके बॉटम में। ठीक है, तो बॉटम में तो ये align हो गया, बट अब हमको इसको सेंटर में भी align करना है, तो फिर हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे मिडिल वाले ऑप्शन पे। तो ये देखिए अब ये जो हमारा टेक्स्ट है वो इस जो बाउंड्री बॉक्स है उसके बॉटम में और सेंटर में प्रॉपर align हो गया है बहुत ही कम समय में। अच्छा, इसको हम शॉर्टकट की की मदद से भी करते हैं, और मैं आपको आ, ये राय दूंगा कि आप उस शॉर्टकट की को सीख लो, दो चार बार आप उसको यूज़ करोगे तो ऑटोमेटिकली आपको वो फिर हैबिट में आ जाएगी। तो आपको फिर ये पैनल खोल करके यहाँ से आपको जा कर के align करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप वहाँ से जल्दी कर लोगे। कैसे करेंगे, मान लीजिए मैं इसको यहाँ पे प्लेस कर देता हूँ और मैंने पहले अपना टेक्स्ट चूज़ किया, उसके बाद में अपना हमने बॉक्स चूज़ किया। अब हमको इसको टॉप लेफ्ट में align करना है, मीन्स मुझे इसको यहाँ पे align करना है। तो अगर टॉप में align करना है तो सिंपली हम कीबोर्ड से दबाएंगे टी, टी फॉर टॉप। देखिए टॉप अपने आप align हो गया। अब अगर हमको लेफ्ट में align करना है तो हम सिंपली अपने कीबोर्ड से एल दबाएंगे, एल मीन्स लेफ्ट, हो गया। बहुत सिंपल है, हमने सिंपली टी दबाया, एल दबाया, टॉप और लेफ्ट align हो गया। ऐसे ही हमको टॉप और राइट align करना होता तो हमने टी दबाते और आर दबाते तो वो राइट में align हो जाता है ना। बहुत सिंपल सा, और ये बहुत ही इफेक्टिव तरीका है किसी भी चीज़ को, किसी भी ऑब्जेक्ट को align करने का। अच्छा, अब आपसे कुछ लोग पूछोगे कि सर सेंटर में कैसे करें। सेंटर में करने के लिए आपको दबाना होगा ई, ठीक है। जैसे हम यहाँ पे ई बटन दबाएंगे तो देखिए सेंटर में आ गया। और अब मुझे अगर इसके वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों का सेंटर में लेके आना है तो फिर हम यहाँ पे दबाएंगे सी। जैसे हम यहाँ पे सी दबाएंगे, ये देखिए ये बॉक्स के प्रॉपर सेंटर में ये ऑब्जेक्ट आपका आ गया है। ऐसे ही अगर हमको ये बॉटम में align करना होता, मैं इसको यहाँ पे शिफ्ट कर लेता हूँ आपको समझाने के लिए। सिलेक्ट किया, बॉक्स को सिलेक्ट किया, बी फॉर बॉटम और सी फॉर सेंटर। तो बॉटम तो हो चुका है, जैसे हम सी दबाएंगे वो सेंटर भी हो जाएगा। तो इस तरीके से हम ऑब्जेक्ट्स को align कर सकते हैं दूसरे ऑब्जेक्ट्स के बीच में। ज़रूरी नहीं है कि हम किसी एक ऑब्जेक्ट को ही दूसरे ऑब्जेक्ट में align करें, हम मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स को एक साथ भी align कर सकते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखाता हूँ, मैं इसको यहाँ पे साइड कर देता हूँ और यहाँ पे हमने एक सर्कल ले लिया और इसकी कॉपी कर लेते हैं और एक सर्कल इसमें और छोटा कर लेते हैं। मान लीजिए इसको हमने ले लिया 40 बाई 40 एम एम और एक सर्कल और कॉपी करते हैं, उसको ले लेते हैं 20 बाई 20 एम एम और एक और कॉपी कर लेते हैं, उसको करते हैं हम 10 बाई 10 एम एम। ठीक है, तो अभी हम क्या करते हैं, सबको पहले यहाँ से हटा देते हैं ताकि अलाइनमेंट जो है वो ना रहे। अब हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि ये जो बड़ा वाला सर्कल है उसके अलाइनमेंट में ये सर्कल आ जाए और इसके अलाइनमेंट में ये सर्कल आ जाए और इसके अलाइनमेंट में ये सर्कल आ जाए। तो मैंने क्या कहा था कि जिसको अलाइन करना है उसको पहले चूज़ करेंगे। ठीक है, तो मान लीजिए अगर मुझे इसको अलाइन करना है तो मैं इसको पहले चूज़ करूँगा और इसको बाद में चूज़ करूँगा। सारे एक साथ करने हैं तो मैं सभी को चूज़ करूँगा। मैंने इसको भी चूज़ किया, शिफ्ट की को दबाया, इसको भी चूज़ किया, शिफ्ट की को दबाया, इसको भी चूज़ किया और लास्ट में जिसमें करना है शिफ्ट की को दबा करके इसको भी चूज़ कर लिया। शॉर्टकट की सी और ई हो गया ना सेंटर। तो इस तरीके से हम शॉर्टकट तरीके से इसको अलाइन कर सकते हैं। मैं वापस से अंडू करता हूँ। ठीक है, मैंने वापस से यहाँ पे इसको अंडू किया और फिर से हम इसको सेलेक्ट करते हैं, 1 2 3 एंड लास्ट में जिस पे करना है अलाइन। मैंने सारे ऑब्जेक्ट सेलेक्ट कर लिए हैं। अब हम यहाँ से करके देखते हैं। तो सबसे पहले हमने हॉरिजॉन्टल अलाइन किया, ठीक है, और देन हमने यहाँ पे वर्टिकल अलाइन किया यहाँ पे क्लिक करके। तो इस तरीके से आप ऑब्जेक्ट्स को अलाइन कर सकते हो। ठीक है, ये हुआ दूसरा एग्जाम्पल। अच्छा, मैंने आपको, मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ और मैंने आपको कुछ एक एग्जाम्पल भी लिया था यहाँ पर। ठीक है, तो ये भी सेम उसी पे काम करेगा। मान लीजिए प्रोडक्ट हमारा है, ये अभी मैंने बाहर रखा हुआ है और मुझे इसको इस बॉक्स के सेंटर में अलाइन करना है। तो पहले हम ये टेक्स्ट चूज़ करेंगे और उसके बाद में फिर हम ये बॉक्स चूज़ करेंगे। चाहे यहाँ से कर सकते हैं सेंटर और हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल अलाइनमेंट, या फिर शॉर्टकट की जो कि मैं प्रेफर करता हूँ सी और ई। ठीक है, तो इस तरीके से हम इसको अलाइन कर सकते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट को किसी भी ऑब्जेक्ट के अंदर। तो ये कुछ इस तरीके से था हमारा अलाइनमेंट। अब देखो यहाँ पे कुछ और ऑप्शंस भी हमको दिख रहे हैं, अलाइनमेंट टू। ठीक है, तो इनको भी करके समझ लेते हैं। आई होप आपको ये ऊपर का समझ में तो आ गया होगा। अब हम बात करते हैं नीचे के ऑप्शंस की। ठीक है, थोड़ा सा जल्दी जल्दी पढ़ाता हूँ ताकि वीडियो बहुत लंबी ना हो जाए। आ, मैंने क्या किया, इन सबको सिलेक्ट किया, यहाँ पे सेंटर में लेकर के आए और मैंने इसको चूज़ कर लिया। देखिए पहला ऑप्शन आपको जो यहाँ पे दिया है वो सिलेक्टेड ऑब्जेक्ट्स की बात हो रही है। मीन्स हम जो ऑब्जेक्ट चूज़ कर रहे हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे टेक्स्ट लिया था या शेप लिया था, अगर हम एक ऑब्जेक्ट को दूसरे ऑब्जेक्ट के अंदर अलाइन करना चाहते हैं तो फिर हम इसको चूज़ रखेंगे जो कि अभी सिलेक्टेड है। ठीक है, सेकेंड ऑप्शन देखिए हमारा यहाँ पर है पेज एज। पेज एज क्या है, देखिए ये हमारा पूरा पेज है जो कि आपको दिख रहा है वाइट CorelDRAW में हम इसको पेज बोलते हैं और इलस्ट्रेटर में हम इसको बोलते हैं आर्ट वर्क। तो अगर हमको ये जो हमारा टेक्स्ट है मुझे इसको पेज के एजेस में Align करना है तो फिर हम ये ऑप्शन चूज़ करेंगे, ठीक है। और उसके बाद हमने जिसे Align करना है, मान लीजिए मुझे इस टेक्स्ट को Align करना है तो मैंने इसको चूज़ कर रखा है ऑलरेडी, और हम यहाँ पे लेफ्ट पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए हमारे पेज के लेफ्ट में Align हो गया। पेज के बॉटम में करना है तो पेज के बॉटम में Align हो गया, इस तरह से सेंटर में हो गया, और इस तरीके से वर्टिकल भी और हॉरिजॉन्टल दोनों सेंटर में आ गए। राइट में करना होता तो फिर हम यहाँ पे राइट क्लिक कर देते तो ये राइट में Align हो जाता। क्लियर है ना? तो इस तरीके से हम किसी भी ऑब्जेक्ट को उसके पेज के एजेस में हम लोग जो पेज के जो किनारे होते हैं वहाँ पर भी उसको हम Align कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन पे आते हैं। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट ऑप्शन दिया है पेज सेंटर। तो जैसे ही हम यहाँ पे पेज के सेंटर पे क्लिक करेंगे तो देखिए अब यहाँ पे पेज सेंटर आपका Align हो गया है। अब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये लेफ्ट, सेंटर, राइट, ठीक है। क्या हो रहा है समझ में नहीं आ रहा होगा अभी, अभी मैं समझाता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। तो उसको समझाने के लिए मैं आपको पहली चीज़ तो मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है, वर्टिकल भी और हॉरिजॉन्टल भी। तो इसको मैं कॉपी करता हूँ और इसको 90 डिग्री पे रोटेट कर देता हूँ। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को ही सिलेक्ट करेंगे, ग्रुप कर लेंगे, कंट्रोल जी, और इसको हम पेज के सेंटर में ले आएंगे। पेज के सेंटर में लाने के लिए हम क्या दबाते हैं, पी, ठीक है। जैसे हम पी प्रेस करेंगे तो ये जो मेरा जो हमने शेप बनाया है ये एग्जैक्ट पेज के सेंटर में आ जाएगा। तो ये हमारा हो गया पेज का सेंटर। पेज का सेंटर पॉइंट हमारा कहाँ पर है, ये हमारा जो पॉइंट है ये हमारे पेज का सेंटर पॉइंट है, ठीक है। तो चीज़ें अब यहीं पे सारी होंगी। मैंने अपना ऑब्जेक्ट सेलेक्ट किया, मेरा ऑब्जेक्ट क्या था, मेरा टेक्स्ट मेरा ऑब्जेक्ट था। यहाँ से हमने पेज के सेंटर को चूज़ किया और अब हम यहाँ पे कर रहे हैं अलाइनमेंट। मैंने यहाँ पे किया पहले लेफ्ट, तो ये देखिए ये जो आपका जो पेज का सेंटर था उसके देखिए उसने लेफ्ट में Align किया हुआ है। अगर हम यहाँ पे करेंगे मिडिल तो देखिए यहाँ पे इस तरीके से मिडिल में Align हो जाएगा। राइट करेंगे तो पेज का जो सेंटर है उसका राइट अलाइनमेंट जो है वो वहाँ पे Align हो जाएगा। इसी तरीके से टॉप, ठीक है, यहाँ पे करेंगे तो वर्टिकल सेंटर में Align हो जाएगा और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो बॉटम में उसके Align हो जाएगा। बॉटम क्या है मेरा, ये हमारा बॉटम है, ठीक है। तो इस तरीके से हम पेज के सेंटर में भी अपने ऑब्जेक्ट्स को Align कर सकते हैं। सिंपली हमें अपना मोड चेंज करना होगा, यहाँ पे अलाइनमेंट टू में अपना मोड चेंज करना होगा और हम चीज़ों को Align करना सीख जाएंगे। आ, उसके बाद में देखिए हमारा नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आता है ग्रिड अलाइनमेंट। अब ये कैसे काम करता है, उसके बाद में हमारा नेक्स्ट ऑप्शन आता है ग्रिड अलाइनमेंट। इसको समझने के लिए सबसे पहले हमको यहाँ पे पेजेस में ग्रिड्स को लाना होगा, ग्रिड्स को विजिबल करना होगा। वो कैसे करेंगे, उसके लिए हम जाएंगे व्यू ऑप्शन में और यहाँ पे जाएंगे ग्रिड के ऊपर। यहाँ पे देखिए आपको एक ऑप्शन मिल जाता है डॉक्यूमेंट ग्रिड। हम जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए आपको डॉक्यूमेंट में यहाँ पे ग्रिड्स देखने को मिल जाएंगी। ठीक है, तो अब हम इन ग्रिड्स में भी अलाइनमेंट कर सकते हैं। आप कैसे करेंगे, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे इस लाइन को यहाँ से डिलीट कर देता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पे ये नाम को भी मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। ठीक है, और इसको भी डिलीट कर देता हूँ और ऑब्जेक्ट को थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ ताकि आपको मैं समझा सकूँ क्लियर तरीके से कि आखिर हो क्या रहा है। मैंने यहाँ पे एक बनाया ऑब्जेक्ट, मैं इसको जूम कर लेता हूँ। ठीक है, अब देखिए ये हमारा ऑब्जेक्ट है और ये हमारे डॉक्यूमेंट की ग्रिड है। ठीक है, ग्रिड्स यहाँ भी बनी हुई है, यहाँ भी पूरे पेज ही बनी हुई है। मैंने यहाँ से ग्रिड ऑप्शन को चूज़ किया। ठीक है, और अब हमें align करना है ग्रिड में। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखिए अगर हम क्लिक करेंगे लेफ्ट में, जैसे हम यहाँ पे लेफ्ट पे क्लिक करेंगे तो देखिए ये जो ग्रिड हमारी है उसके देखिए लेफ्ट में ये align हो गया है। अगर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे राइट में तो देखिए राइट में align हो गया है। अच्छा ये देखिए ये राइट में यहाँ पे क्यों align हुआ, यहाँ पे क्यों नहीं हुआ। ठीक है, उसका रीज़न ये है क्योंकि इस लाइन की जो स्पेसिंग है वो इस इस वाली ग्रिड से पास में है, जबकि इस ग्रिड से थोड़ा सा दूर है। तो जो वो उसके पास का जो ग्रिड होगा वो वहाँ से align होगा। तो अगर हम यहाँ पे राइट पे क्लिक करेंगे तो देखिए वो यहाँ से align होगा। ऐसे अगर हम क्लिक करेंगे टॉप में, जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए वो यहाँ पे align हो गया। मैं मैं वापस से अंडू करता हूँ तो देखिए टॉप में ये यहाँ पे इसके ज़्यादा नज़दीक था, जबकि ये वाली ग्रिड यहाँ से दूर है। तो जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे टॉप में तो देखिए वो इस वाली ग्रिड से यहाँ पे टॉप में align हो जाएगा। तो इस तरीके से हम ग्रिड में भी अपने ऑब्जेक्ट्स को, टेक्स्ट को, किसी भी चीज़ को align कर सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन के बारे में, जो कि हमारा है स्पेसिफिक पॉइंट। स्पेसिफिक पॉइंट कैसे काम करता है चलिए समझते हैं। उसके लिए पहले क्या करता हूँ, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ और इसको थोड़ा सा जूम आउट करके आ, मैं यहाँ पे जा कर के इसको ग्रिड को भी यहाँ से बंद कर देता हूँ, क्योंकि अब मेरा इसका कोई यूज़ यहाँ पे है नहीं। ठीक है, तो अब मैंने यहाँ पे क्या किया, कुछ यहाँ पे हमने ऑब्जेक्ट्स बनाए। जैसे हमने पहला ऑब्जेक्ट ये बनाया, कुछ इसमें कलर भी फिल कर देते हैं। दूसरा हमने ये बनाया, थोड़ा सा साइज़ चेंज कर देते हैं। तीसरा हमने ये बनाया, ठीक है, चौथा हमने ये बना लिया। ठीक है, तो इस तरीके से हमने मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स यहाँ पे क्रिएट कर लिया। अब मैं क्या करता हूँ, इन सबको यहाँ से चूज़ करके ग्रुप कर लेता हूँ। तो मैंने सबको सेलेक्ट किया, ग्रुप कर लिया। अब मैंने यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट और बनाया जो कि है सर्कल।
ठीक है। तो अब मैं चाहता हूँ कि ये जो सर्कल है इसका मैं कलर चेंज कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि ये जो सर्कल है वो ये जो ब्लू वाला बॉक्स है इसके सेंटर में आ जाए। बट अभी क्या होगा कि चूंकि ये ग्रुप है पूरा ऑब्जेक्ट, तो अभी अगर हम इसको सिलेक्ट करेंगे और इसको सिलेक्ट करेंगे और शॉर्टकट की सेंटर करने के लिए पता है आपको सी और ई, तो सी और ई अगर हम दबाएंगे तो देखिए वो क्या करेगा, वो इस पूरे ग्रुप ऑब्जेक्ट के सेंटर में लेके आ रहा है, ना कि एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के सेंटर में, ठीक है। लेकिन हमको चाहिए क्या, हमको चाहिए कि वो इस वाला जो ये जो ब्लू ऑब्जेक्ट है वो इसके सेंटर में आना चाहिए। वहाँ पे हम यूज़ करेंगे स्पेसिफिक पॉइंट का, ठीक है। तो अब हम कैसे क्या करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पे इसको सिंगल क्लिक करेंगे और कंट्रोल दबा करके उस ऑब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे जो कि हमको सिलेक्ट करना है। मैंने कंट्रोल दबाया और यहाँ पे क्लिक किया। कंट्रोल क्या करता है कि ग्रुप के अंदर जा कर के वो किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को चूज़ कर लेता है, ठीक है, जो कि यहाँ पर हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा ऑब्जेक्ट है इसकी हम यहाँ से पोजीशन कॉपी कर लेंगे। तो ये हमने इसकी ले लिया एक्स एक्सेस की पोजीशन, यहाँ पे हमने पेस्ट किया, इसकी वाई एक्सेस की पोजीशन कॉपी किया और यहाँ पे हमने ला करके पेस्ट किया। तो अब क्या हुआ कि इस ऑब्जेक्ट की पोजीशन यहाँ पर हमने पेस्ट कर दी है, ठीक है। और अब हमने यहाँ पर क्लिक किया इस वाले ऑब्जेक्ट को जो कि हमें Align करना था, और हम यहाँ से क्लिक करेंगे स्पेसिफाई पॉइंट के ऊपर, और उसके बाद हम क्लिक करेंगे लेफ्ट और मिडिल और सेंटर। तो अब उसने क्या किया कि उसने उसके मिडिल और सेंटर में देखिए उसको Align कर दिया। अब अगर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे लेफ्ट में, ठीक है, तो वो लेफ्ट में Align करेगा। किसके लेफ्ट में Align करेगा, जो भी मेरा स्पेसिफिक पॉइंट था। मेरा स्पेसिफिक पॉइंट इस ऑब्जेक्ट का सेंटर पॉइंट था जो कि हमने यहाँ से कॉपी किया था, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अभी जो मेरा सिलेक्टेड है वो यहाँ पे वो ओरिजिन सेंटर सिलेक्टेड है, तो उसने वो यहाँ पे सेंटर का जो आप, आपका जो पोजीशन था वो उसने चूज़ किया था और वो उसके लेफ्ट में इसको Align कर रहा है। तो अगर हम इसको टॉप में करेंगे तो ये देखिए क्या करेगा, वो इस सेंटर के टॉप में इसको Align कर रहा है। थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। सेंटर के टॉप में Align कर रहा है, सेंटर के लेफ्ट में Align कर रहा है, सेंटर के बॉटम में करेंगे तो देखिए ये है सेंटर और ये रहा इसका बॉटम, तो सेंटर के वो बॉटम में Align कर रहा है। तो कुछ इस तरीके से हम यहाँ पे स्पेसिफिक पॉइंट का इस्तेमाल भी करते हैं, ठीक है। I hope इतना क्लियर हो गया होगा। अब हम आ जाते हैं डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर, जो कि बहुत एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखिए डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है कि दो या दो से ज़्यादा जो ऑब्जेक्ट होते हैं उनके बीच की स्पेसिंग को हम आपस में डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट ले लेता हूँ कुछ, आ, एक ऑब्जेक्ट लिया, दूसरा ले लिया, तीसरा ले लिया, चौथा ले लिया, पांचवा ले लिया, ठीक है। तो अभी मेरे पास देखो यहाँ पे पांच ऑब्जेक्ट रखे हुए हैं ठीक है। तो मैंने क्या किया, इन सब में डिफरेंट डिफरेंट मैं यहाँ पे कलर फिल कर देता हूँ ताकि ये पहचान में आए और इन पे काम करना थोड़ा सा आसान रहे, आपको समझाने में भी मुझे आसानी मिलेगी। तो मैंने क्या किया, इन सब पे अलग अलग कलर मैंने फिल कर दिया। अब हम क्या करते हैं कि इन सभी को सिलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि मुझे इन सभी ऑब्जेक्ट को डिस्ट्रीब्यूट करना है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे जो पहला ऑप्शन है वो डिस्ट्रीब्यूट लेफ्ट, पहले ऑप्शन के नाम समझ लेते हैं, distribute left, distribute horizontal centre, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूट राइट, और ये आपका लास्ट वन है डिस्ट्रीब्यूट स्पेस हॉरिजॉन्टल। अब हम चारों का पहले फंक्शन समझ लेते हैं। अगर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे डिस्ट्रीब्यूट लेफ्ट में तो वो क्या करेगा, ये देखिए उसने इसको लेफ्ट में Align कर दिया, लेकिन साथ में उसने क्या किया, उस पेज के जो पूरा जो मेरा पेज का एरिया था उसके साथ में Align किया। तो मैं इसको वापस से अंडू करता हूँ, और ये इसने ऐसा क्यों किया, क्योंकि यहाँ पे अभी सिलेक्टेड है हमारा पेज एजेस, तो इसको अभी अभी हम टेम्परेरी इसको सिलेक्ट कर लेते हैं, सिलेक्टेड एज या सिलेक्टेड ऑब्जेक्ट। तो अगर हम अब हमने इसको सिलेक्ट कर लिया है, अब अगर यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो देखिए उसने वो उसको लेफ्ट में Align किया है। अब देखो ये लेफ्ट में Align कैसे हो रहा है उसको समझते हैं। मेरा पहला ऑब्जेक्ट और ये दूसरा ऑब्जेक्ट, इसका ये जो लेफ्ट और इसका ये जो लेफ्ट है, यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है वही दूरी इस ऑब्जेक्ट और इस ऑब्जेक्ट के बीच होगी, और वही दूरी यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ के बीच होगी। नहीं समझे? समझाता हूँ मैं। यहाँ पे देखो एक, एक आपको समझाने के लिए एक ऑब्जेक्ट लेता हूँ, ये देखिए, ठीक है। मतलब ये जो डिस्टेंस है, इसका ये जो लेफ्ट है और इसका जो लेफ्ट है, यही स्पेसिंग सेम होगी, ठीक है, इसके लेफ्ट में और इस ऑब्जेक्ट के लेफ्ट में यही स्पेसिंग सेम होगी, इसके लेफ्ट में और इसके लेफ्ट में, और ऐसे ही कंटिन्यू रहेगी इसके लेफ्ट में और इसके लेफ्ट में, ठीक है, क्लियर है ना। तो वो क्या कर रहा है कि इसका लेफ्ट और इसके लेफ्ट के बीच में वो स्पेस को डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है। ऐसे ही अगर हमने लेफ्ट की जगह यहाँ पे सेंटर ले लिया, ठीक है, तो वो क्या करेगा, अब वो इसके सेंटर से दूसरे ऑब्जेक्ट के सेंटर की लाइन को स्पेस बराबर कर देगा। जैसे उसने यहाँ पे किया, यहाँ पे किया और यहाँ पे भी देखिए उसने किया, ठीक है। ये इसका सेंटर और इसका सेंटर की जो बीच की दूरी है वही दूरी यहाँ से यहाँ के बीच है और वही यहाँ से यहाँ के बीच है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे राइट में तो सेम चीज़ वो राइट से अलाइनमेंट करना शुरू कर देगा, सॉरी राइट से आपका वो डिस्ट्रीब्यूशन करना शुरू कर देगा। और अगर हम यहाँ पे ले लेंगे स्पेस हॉरिजॉन्टल तो वो क्या करेगा, पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट का जो होगा साइज और जो दूसरा ऑब्जेक्ट होगा उनके बीच की स्पेसिंग को बराबर रखेगा। जैसे देखिए यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट पतला था, ये चौड़ा था, बट उसने किया क्या, यहाँ की जो बीच की स्पेसिंग है वो बराबर है इस ऑब्जेक्ट के बीच में, वही स्पेसिंग यहाँ पे इक्वल है, वही स्पेसिंग यहाँ पे इक्वल है। मतलब एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट के बीच की जो स्पेसिंग होगी वो आपकी इक्वल होगी, ठीक है। आ, उसके बाद देखिए सेम चीज़ यहाँ पे काम कर रही है टॉप के लिए। अगर हम टॉप पे क्लिक करेंगे तो वो टॉप में अलाइनमेंट करना शुरू कर देगा, ठीक है। मतलब इसके टॉप से इसके टॉप की जो आपकी जो स्पेसिंग है वो बराबर होगी, ऐसे अगर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे डिस्ट्रीब्यूट वर्टिकल पे तो वो वर्टिकल स्पेसिंग बराबर करना शुरू कर देगा, मतलब इसके स्पेस से इसके सेंटर में और इसके सेंटर से इसके सेंटर में, मतलब यहाँ से यहाँ के बीच की जो दूरी है वो बराबर है, यहाँ से यहाँ की जो बीच की दूरी है वो बराबर है। मतलब ऑब्जेक्ट का टॉप और दूसरे ऑब्जेक्ट का सेंटर, मतलब यहाँ का सेंटर और यहाँ का टॉप, यहाँ का सेंटर यहाँ का टॉप, यहाँ का सेंटर और यहाँ का टॉप, उसके बाद फिर से यहाँ का सेंटर और यहाँ का टॉप। तो चीज़ें देखिए आपको सीखनी पड़ेंगी बार बार उनको यूज़ करके। जितना आप उसको यूज़ करोगे तो आप उसके हैबिचुअल हो जाओगे, चीज़ें आपको अपने आप क्लियर होना शुरू कर देगा। ये चीज़ें मैंने आपको अपनी पहली क्लास में बताया था कि चीज़ों पे काम करना सीखिए। आप जो भी कोई क्लास लेते हो उसको एटलीस्ट दो तीन बार देखो, अच्छे से समझो और प्रैक्टिकल भी करो। तो ये कुछ इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन काम करता है। अभी चूंकि मेरा यहाँ पे ऑप्शन आपका पहले सिलेक्टेड है, सिलेक्टेड ऑब्जेक्ट, तो वो क्या कर रहा है, ऑब्जेक्ट के बीच में काम कर रहा है। अगर हम यहाँ पे ले लेंगे पेज एज, उसके बाद अगर हम डिस्ट्रीब्यूशन करना शुरू करेंगे तो वो क्या करेगा, एक पेज का जो हमारा एज है, जो लेफ्ट एज है और जो राइट एज है, उसके बीच में काम करना शुरू कर देगा। ऐसे ही लेफ्ट करेगा, सेंटर करेगा, राइट करेगा, ठीक है, और आपका इस तरीके से काम करना शुरू कर देगा। उसके बाद देखिए हमारा एक हमारा लास्ट ऑप्शन है डिस्ट्रीब्यूट में, एक ये देखिए लास्ट ऑप्शन हमारा है ऑब्जेक्ट स्पेसिंग। ये क्या चीज़ है, देखिए यहाँ पे अभी क्या हो रहा है कि सिस्टम ऑटोमेटिकली अपने हिसाब से चीज़ों को सेंटर कर रहा है, बट अगर हम चाहते हैं कि नहीं मुझे एक वैल्यू दे करके उनको सेंटर में लाना है, तो उसके लिए हम ऑब्जेक्ट स्पेसिंग को चूज़ करेंगे और हम यहाँ पे डिफाइन कर देंगे कि हमको हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल में कितना कितना बीच का स्पेस देना है। तो अगर हम यहाँ पे स्पेसिंग दे देते हैं अपनी टेन एम एम, ठीक है, तो अब वो क्या करेगा, यहाँ पे देखिए टेन एम एम के बीच में अपनी स्पेसिंग को कंटिन्यू रखेगा हर ऑब्जेक्ट के अलाइनमेंट में, सॉरी डिस्ट्रीब्यूशन में। तो अगर हम यहाँ पे जो भी यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन दे रहे हैं उसके टॉप में, उसके वर्टिकल सेंटर में या उसके बॉटम में, तो वो उस तरीक़ों से यहाँ पे टेन एम एम ठीक में मैं उसको align करना शुरू कर देगा। तो उसके बाद देखिए आपका लास्ट ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है टेक्स्ट। अब ये कैसे काम करता है इसको भी समझ लेते हैं। उसके लिए हमें पहले यहाँ पे एक कुछ टेक्स्ट लिखना होगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पे मैंने पहले एक पैराग्राफ बना लिया है और मैंने यहाँ पे राइट क्लिक करके यहाँ पे हमने कुछ प्लेस होल्डर ले लिया है। इसका यूज़ ये होता है कि हम किसी भी पैराग्राफ के अंदर एक डमी टेक्स्ट ला सकते हैं, लॉरम इप्सम का एक डमी टेक्स्ट यहाँ पे इंसर्ट करा सकते हैं, हमें कुछ भी बाहर से लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब मैंने यहाँ पे एक डमी टेक्स्ट ले लिया है और अब हम क्या करेंगे, इस जो पैराग्राफ है इसको चेंज कर देंगे आर्टिस्टिक टेक्स्ट में। तो उसके लिए हम जाएंगे टेक्स्ट में और यहाँ पे देखिए हमको एक ऑप्शन मिल जाएगा कन्वर्ट टू आर्टिस्टिक टेक्स्ट, ठीक है। तो अब देखिए ये, ये मेरा ऑब्जेक्ट क्या हुआ है, ये जो टेक्स्ट हमारा है ये पूरा का पूरा एक आर्टिस्टिक टेक्स्ट में कन्वर्ट हो गया है। और अब हम क्या करेंगे, यहाँ से कुछ टेक्स्ट कॉपी करके कंट्रोल सी और बाहर हम यहाँ पे पेस्ट कर लेंगे और इसका साइज़ हम चेंज कर लेते हैं ताकि विजिबल रहे। तो ये हमने देखिए यहाँ पे एक पैराग्राफ ले लिया है आर्टिस्टिक में और हमने यहाँ पे एक टेक्स्ट ले लिया है। अब मुझे क्या करना है, इसको Align करना है टेक्स्ट में। सबसे पहले देखिए यहाँ पे ऑप्शन है फर्स्ट लाइन बेस लाइन, इसको अगर हम सेलेक्ट करेंगे तो इसको चूज़ करेंगे, उसके बाद अपना हम पैराग्राफ चूज़ करेंगे और हमने इसको सिलेक्टेड रखा हुआ है। और अगर हम यहाँ पे अगर इसको लेफ्ट करें, कैसे करेगा देखिए, अगर हमने यहाँ पे लेफ्ट पे क्लिक किया, देखिए उसने वो लेफ्ट में उसके Align कर दिया। अगर मैं यहाँ पे इसके हॉरिजॉन्टल पे क्लिक करूँगा, मिडिल पे, देखिए उसके सेंटर में ले आया। राइट पे क्लिक करूँगा तो उसके राइट में ले आया। ऐसे टॉप क्लिक करूँगा तो टॉप में, ठीक है, वर्टिकल सेंटर में और बॉटम में। तो ये देखिए वो क्या कर रहा है, जो हमारा जो पैराग्राफ का जो टॉप पहला लाइन है वो उसके बीच में हमारे दूसरे टेक्स्ट को Align करना शुरू कर रहा है, चाहे वो लेफ्ट हो, चाहे राइट हो, चाहे टॉप हो, चाहे बॉटम हो, चाहे वर्टिकल सेंटर हो, चाहे हॉरिजॉन्टल सेंटर हो, ठीक है। सेम चीज़ यहाँ पे काम करती है बॉटम के लिए, लास्ट लाइन बेस लाइन। अगर हम यहाँ पे इसको चूज़ कर लेंगे तो अब क्या करेगा, ये जो अलाइनमेंट मेरा पहले टॉप में चल रहा था, अब हमारा यही सारा अलाइनमेंट बॉटम में चलना शुरू कर देगा। करके देखते हैं, मैंने इसको चूज़ किया, उसके बाद में लेफ्ट, लेफ्ट में देखिए Align हो रहा है, सेंटर, राइट, टॉप, ठीक है, आ, आपका ये वर्टिकल सेंटर और ये बॉटम। तो देखिए ये सब कुछ अब आपका ये देखिए आपके जो आपके लास्ट लाइन है पैराग्राफ की वो वहाँ पे देखिए सब कुछ कंटिन्यू हो रहा है। देखिए मैंने लेफ्ट किया तो ये लेफ्ट हो गया। ऑल राइट, तो कुछ ये इस तरीके से हमारा बेस लाइन काम करता है। और ये लास्ट ऑप्शन हमारा है बाउंड्री बॉक्स। अगर हम इसको चूज़ कर लेंगे तो ये जो हमारा यहाँ पे बाउंड्री बॉक्स है इस पूरे के पूरे पैराग्राफ का, यहाँ पे ये पूरा प्रोसेस शुरू हो जाएगा। मैंने इसको सिलेक्ट किया हुआ है बाउंड्री बॉक्स, उसके बाद टॉप लेफ्ट, टॉप और लेफ्ट, सेंटर, राइट, ठीक है, middle left, middle centre, middle right, bottom कर लेते हैं तो बॉटम में फिर लेफ्ट, बॉटम में सेंटर और बॉटम में राइट। सारी चीज़ें शॉर्टकट से भी कर सकते थे हमारे कीबोर्ड शॉर्टकट से, T for top, L for left, C for centre, E for vertical centre. Vertical left में लाना है तो पहले हम ई से वर्टिकल सेंटर कर लेंगे, एल से लेफ्ट कर देंगे तो वो लेफ्ट में उसके चला जाएगा। आर पे क्लिक करेंगे तो वो वर्टिकल सेंटर से राइट में Align हो जाएगा। बी पे क्लिक करेंगे तो बी मतलब बॉटम से राइट में Align होगा और एल पे क्लिक करेंगे तो बॉटम से लेफ्ट में Align होगा। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से हमारे ये सारे के सारे Align और डिस्ट्रीब्यूशन ऑप्शन हमारे यूज़ में आते हैं। एक देखिए हमारा लास्ट ऑप्शन बचा हुआ है यूज़ ऑब्जेक्ट आउटलाइन। इसको भी समझ लेते हैं जाते जाते कि आखिर ये क्या होता है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं इस पूरे पैराग्राफ को यहाँ से डिलीट कर देता हूँ और मैं यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट बना लेता हूँ। अब मैंने यहाँ पे इस टेक्स्ट को सिलेक्ट किया हुआ है और इस ऑब्जेक्ट को भी सिलेक्ट कर लिया है और अब हम यहाँ से चूज़ कर लेते हैं ऑब्जेक्ट आउटलाइन। और अब देखिए हम यहाँ पे इसको align करते हैं, तो यहाँ पे अगर हम ले लेते हैं इसको फर्स्ट बेस लाइन चूज़ कर लेते हैं और इसको हम लेफ़्ट में, देन इसको सेंटर में और टॉप में। देखिए वो क्या कर रहा है, लेफ़्ट सेंटर और टॉप Align कर रहा है। अगर हम यहाँ पे टॉप ले लेंगे तो देखिए क्या, क्या करेगा, वो ऑब्जेक्ट की जो आउटलाइन है वहाँ पे उसके टॉप में उसको Align कर दिया है। आ, सेंटर करेंगे तो वो सेंटर में Align कर दिया है उसने, और बॉटम करेंगे तो उसने उस ऑब्जेक्ट की जो बेस लाइन थी, जो उस ऑब्जेक्ट की जो आउटलाइन थी, उसने क्या किया, उस वहाँ पे उसको Align करना शुरू कर दिया है। ऐसे अगर हम यहाँ पे इसको चूज़ कर लेंगे लास्ट बेस लाइन, तो देखिए वो क्या करेगा, वो यहाँ पे इसको चूज़ करना शुरू कर देगा। तो कुछ इस तरीके से हम यहाँ पे ऑब्जेक्ट आउटलाइन का यूज़ कर लेते हैं कि जब भी हमको ये जो ऑब्जेक्ट हमारा है उसका जो आउटलाइन है, अगर हमको वहाँ पर चीज़ों को परफॉर्म करना है। तो कुछ ये हमारी क्लास थी Align और डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर के। I hope आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। कोई डाउट हो, हमेशा की तरह मैं आज फिर से रिपीट करूंगा कि इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर के कमेंट करके आप अपना क्वेश्चन पूछ सकते हो, मैं आपको वहां पे रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो, मैंने बहुत मेहनत की है, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि मैं इस तरह की और वीडियोस लाता रहता हूं आपके लिए, तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो उसके लिए आपको बेल आइकन प्रेस करना पड़ेगा, तो उसको आप प्रेस कर दीजिएगा। फिर से मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक नई क्लास के साथ में। तब तक के लिए गुड बाय।